नमस्कार आप देख रहे हैं मोख शैनल जहांपर मैं प्रिया बांड़ी आप सभी का दिल से स्वागत करती हूँ और आज हम इस वीटियो में बात करने जा रही हैं आप सभी की पसंदिदा त्योहार मगर संक्रानती ही लेकिन क्या आप जानते हैं कि साल 2023 में 14 जनवरी या पिर 15 जनवरी आखर कब मराई जाएगी मकर संक्रानती क्या है शुब मूरत और कौन सी तारीक है इसके लिए शुब चलिए जानते हैं आज की इस खास वीडियो में दोस्तो अब दिसंबर का महिना तो लगभग खतम होने को ही चला है लेकिन इसके बाद ही आपका नया महिना नया साल नई जनवरी का महिना शुरू होने वाला है नय साल के साथ साथ आप सभी को मकर संक्रानती का भी बड़ा बेसबरी से इंतजार होगा वह अगर हिंदू पंचांक की बात की जाए तो आपको बता दें कि इस बार कब पढ़ने वाला है मकर संक्रानती साल 2023 में किस तरह की के तेवहार आपको देखने को मिलने वाले है दोस्तों हिंदू पंचांक की अगर बात करें तो पौश माश की शुखल पक्ष की दवाध़शी तिथी को मकर संक्रानती का प्रिवव मनाया जाता है दोस्तों बता दी कि इस साल मकर संक्रान्थी पर्व हिंदु धर्मे पढ़ने वाला साल का सबसे पहला तिवहार माना जाता है दोस्तों आपको बता दी कि मकर संक्रान्थी पर्व से हिंदु धर्मे पढ़ने वाला ये तिवहार साल का पहला तिवहार माना जाता है और यहीं से हिंदू धर्म के सारे तिभारों के शुर्वात हो जाती है। हाला कि मकर संक्रान्थी को देश के अलग-alग हिस्सों में अलग-alग नामों से जाना जाता है। आपको बता दे कि इसे दिन ही ग्रहों के राजा शूर्य धनो राशी से निकल कर मकर राशी में प्रवेश्य करते हैं इसलिए इसे मकर संक्रांती कहा जाता है दोस्तों मकर संक्रांती को लोगडी, उत्रायन, खिष्री, तहरी, फोंगल आदे इन कई नामों से भी जाना जाता है आपको बता दे कि इस दिन इसनान, दान पूजा, पाठ और तिल खाने की परंपरा सालों से चलती हुई आ रही है दोस्तों अब बात की जाए 2023 में मकर संक्रांती की डेट को लेकर जी हाँ आपको बता दे कि मकर संक्रांती की डेट को लेकर बहुत से लोगों की बीच में असमंजिस की स्थिति लगातार बनी हुई है लेकिन कुछ विद्वानों की माने तो उनका कहना है कि 2023 में मकर संक्रांती 14 जनवरी को ही होगी तो वहीं कुछ विद्वानों का कहना है कि नहीं 2023 में मकर संक्रांती 15 जनवरी को मनाई जाएगी अब चलिए विदवानों से ही जानते हैं कि आखिरकार साल 2023 में क्या है मकर संक्रान्ी की सही तीथी और क्या है उसका शिभमोरत दोस्तो पंचांग के अनुसार साल 2023 में मकर संक्रान्ी का पर्व उद्या तीथी के अनुसार रवीवार 15 जनवरी को ही मनाई जाएगी मकर संक्रान्ती का पुन्यकाल मुरत 7 बचकर 15 मिनट से 12 बचकर 30 मिनट तक रहेगा और अगर बात की जाए महा पुन्यकाल की तो मुरत 7 बचकर 15 मिनट से 9 बचकर 15 मिनट तक रहेगा क्योंकि इस बार सूर्य सनिवार यानि के चौधर जनवरी के रात्री में आठ बच कर 21 मिनट पर धनो राशी से निकल कर मकर राशी में प्रवेश करेंगे और संक्रान्ती तभी मनाई जाती है जब सूर्य मकर राशी में प्रवेश करती है तो ऐसे में मकर संक्रान्ती की जो तारीक होने वाली है वो पंधा जन्वरी होने वाली है अब बात की जाए कि आखिरकार मकर संक्रान्ती के दिन क्या क्या काम करने चाहिए दोस्तो मकर संक्रांती के दिन यदि आप पानी में तिल और गंगाजर मिला कर स्नान करते हैं तो आपके कुंडली में जितने भी ग्रह हैं वो दूर हो जाते हैं ऐसी मानयता है तो यदि आपके ग्रहों से जुड़ी कुछ दोश है आपके जिन्दगी में आपके जीवन में तो आप ऐसा करते हैं तो आपके जीवन से कुंडली में जितने भी ग्रह हैं वो दूर हो जाएंगे दोस्तो अब बात की जाए और क्या क्या कर सकते हैं आप मकर संक्रांती के दिन दानपुन्य करने का बहुत ही खास महत्व है इसलिए इस दिन आप अपने सामर्थिके अनुसार यदि गरीबों को कुछ दानपुन्य करते हैं तो इसके आपको आपके जीवन में बड़ी ही धैने को मिलेंगे अब बात अगर मकर संक्रांती के दिन क्या कड़िन क्या ना खाए उसकी की जाए तो मगर्णांती के दिन बुर्ण ऑर तिल से बनी मिठाईयां questa साथि इस दिन झेछड़ी खाने की परमपरास्थालों से Λलती हुए हा रही है हमारे द्युधर में दोश् से आपको बड़ी ही लाभकारी पल आपके जीवन में मिलते हैं युठा करती हूँ आपको हमारी आज के इस खास वीडियो में मकर संक्रानती से जुड़ी सारी जानकारियां मिल गई हों तो इसे लाइक शीर करके जरूर्ड बताइएगा झाल झाल